Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में 10 अलग-अलग फैक्टर्स पे मैं petrol scooter और electric scooter को आपस में कंपेयर करूंगा, जिससे आपको ये मालूम चलेगा कि किस पॉइंट पे कौन सा वाला scooter ज्यादा बेहतर है। और वीडियो के एंड में आपको फाइनल कंक्लूजन भी बताऊंगा कि मेरे अकॉर्डिंग आपको कौन सा scooter खरीदना चाहिए। तो वीडियो को पूरा जरूर से देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। फ्रेंड्स, पहला फैक्टर है रनिंग कॉस्ट। ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि एक scooter है जो कि petrol इंजन के साथ आता है और वो 50 का mileage देता है। अब इस तरह के scooter को जब आपको 100 किलोमीटर चलाना हो तो जाहिर सा बात है आपको 2 लीटर petrol डलाना होगा। और मान लीजिए हम एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि 1 लीटर जो petrol उसकी कीमत है 100 रुपए, यानी कि जब आप इस तरह के scooter को 200 रुपए का petrol डलाओगे वहां पे, तब जाके वो 100 किलोमीटर चलेगा। अब हम लोग आते हैं electric scooter के ऊपर में। तो इन जनरल ये देखा जाता है कि जो electric scooters होते हैं उन्हें 0 से लेकर 100% तक फुल चार्ज करने के लिए करीब करीब 3 यूनिट, 4 यूनिट या फिर 5 यूनिट तक का जो बिजली है वो लगता है। चलो हम एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि चलो 5 यूनिट बिजली लगा electric scooter को चार्ज करने के लिए। अब india के अलग-अलग स्टेट में जो हमारे एक यूनिट जो बिजली का चार्ज है वो है कहीं पे है 5 रुपए, कहीं पे है 6 रुपए, कहीं पे है 7 रुपए। हम मान लेते हैं 6 रुपए। 6 रुपए एक यूनिट का टोटल लग रहा है 5 यूनिट, यानी कि electric scooter को 0 से लेकर 100% तक फुल चार्ज करने के लिए आपको लग रहे हैं 30 रुपए, जहां पे ये फुल्ली चार्ज हो जाएगा। अब देखो यहां पे मार्केट में आपको दो तरह के electric scooter मिल जाते हैं। पहला तो हो गया ओला एथर जैसा, जहां पे कंपनीज कहती है कि बहुत आसान से आप एक बार जब फुल चार्ज कर लेते हो तो उसके बाद बहुत आसानी से आप 100 किलोमीटर तक इकोनॉमी रेंज में चले जाओगे। तो अब कंपैरिजन शुरू होता है। आप देखो एक तरह से electric scooter है जो कि 30 रुपए में एक बार फुल चार्ज हो जा रहे हैं और 100 किलोमीटर तक चल जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ petrol इंजन वाले scooter है जो कि 200 रुपए का petrol भराना पड़ रहा तब जाके 100 किलोमीटर चल रहे हैं। यानी कि इस तरह के electric scooter को सिर्फ और सिर्फ 100 किलोमीटर चलाने पे ही आपको 170 रुपए का बचत हो जा रहा है। वहीं मार्केट में वैसे भी electric scooter मिलते हैं जिनका जो रेंज है वो करीब करीब 50 किलोमीटर होता है। एक बार फुल चार्ज करो तो 50 किलोमीटर के आसपास चलता है। चलो हम वहां भी मान लेते हैं, ठीक है, आपको दो बार चार्ज करना होगा 100 किलोमीटर चलाने के लिए, 30 रुपए प्लस 30 रुपए यानी कि आपको 60 रुपए लगेंगे। फिर भी आपको देखो कि petrol scooter के मुकाबले इन स्कूटर्स में भी आपको 140 रुपए का बचत हो जाएगा। इन शॉर्ट जो रनिंग कॉस्ट है वो electric scooter का petrol scooter के मुकाबले बहुत ज्यादा ही कम है। यहां पर आपको कम से कम 60 से लेकर 80% तक जो पैसे आपकी उसकी बचत हो जाती है, ठीक है। अब जो सेकंड फैक्टर है वो है रिफ्यूलिंग एंड रिचार्जिंग। यहाँ पे petrol scooter पास फायदा होता है। क्यों फायदा होता है? क्योंकि भाई ऑल ओवर india इतने सारे petrol पंप है, तो आपको जब भी रिक्वायरमेंट होता है आप बहुत आसानी से वहां पे चले जाते हो और अपने petrol जो इंजन वाले scooter है वहां पे बहुत आसानी से रिफ्यूलिंग करा सकते हो, petrol को डला सकते हो। लेकिन यहाँ पे दिक्कत आ जाता है electric scooter के साथ, क्योंकि यहाँ पे मोस्टली अभी जो है वो सभी petrol पंप पे electric scooter के चार्जिंग की तो फैसिलिटी अवेलेबल है नहीं। तो आपको करना क्या होगा, आपको होम चार्जिंग घर पे ही चार्ज करना होगा। और इन जनरल यहाँ पे electric scooter को चार्ज करने में 5 घंटे, 6 घंटे, 8 घंटे तक लग जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस मामले में बहुत हद तक जो हमारे petrol scooter है वो फिलहाल अभी जो है सिचुएशन है वहां पे बेहतर होते हैं।
अब जो अगला पॉइंट है वो है maintenance. देखो मैं आपको बताना चाहूंगा maintenance के मामले में electric scooter बहुत ज़्यादा आगे है, क्योंकि petrol scooter में तो आपको ही पता है ना कि बार बार maintenance की जरूरत होता है, बार बार सर्विसिंग कराओ, एयर फिल्टर हो गया, और फिल्टर हो गया, इंजन को चेंज कराओ, और भी बहुत सारे maintenance के काम रेगुलर बेसिस पे कराने होते हैं। लेकिन जो हमारे electric scooter होते हैं वो ऑलमोस्ट आप मान सकते हो कि maintenance फ्री ही होते हैं। यहाँ पे बहुत ही मिनिमम आपको जो हमारे बैटरी है उनका maintenance करना पड़ता है, उनका ध्यान रखना पड़ता है। कंपनी जब भी आपको सर्विस के लिए बुलाती है, अगर आपको electric scooter बुला रही है या चेकिंग के लिए भी बुला रही है बैटरी का हेल्थ, तो जस्ट वही चेक कराना होता है। बाकी ये यहाँ पे maintenance कॉस्ट भी नहीं लगता, पैसे भी बच जाते हैं, टाइम भी बच जाता है और maintenance नहीं कराना होता है, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है वो है ऑपरेशनल रेंज। ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो क्या है कि petrol scooter के साथ फायदा ये है कि आपको जितनी भी दूरी तय करनी है और petrol टैंक की कैपेसिटी जितनी भी है, पांच लीटर है, छह लीटर है, सात लीटर, उसके अकॉर्डिंग आप petrol भरा सकते हो और जितना भी रिक्वायरमेंट है आप अपने scooter को उतना चला सकते हो। साथ ही petrol scooter में यह भी फायदा आपको देखने को मिल जाता है कि मान लो आपको इमरजेंसी में कहीं लंबा निकलना, कहीं नजदीक भी जाना, आधा लीटर ही petrol है तो भी आप निकल जाते हो कि चलो ठीक है बीच में हम लोग petrol पंप में petrol डला लेंगे। लेकिन ये फैसिलिटी जो है वो electric scooter में नहीं आती है। अगर हम लोग एक दो electric scooter को छोड़ दे तो मोस्टली इनका जो रेंज होता है वो बहुत ही कम होता है, पचास किलोमीटर साठ किलोमीटर का ही रेंज होता है। तो आपको हो सकता है कि अगर लॉन्ग जर्नी तो पहली बात आप यहाँ बिल्कुल नहीं कर सकते, आपको प्रॉब्लम फेस करना होगा। इसके अलावा ये भी दिक्कत है ना कि अगर आपको कहीं इमरजेंसी में निकलना हो, कहीं दूर निकलना हो, कहीं नज़दीक भी निकलना हो और आप देख रहे हो कि दस परसेंट पंद्रह परसेंट ही बैटरी है, तो फिर आपको परेशानी हो सकता है। तो आप इस बात का ख्याल रखें, फिर आप चार्ज में लगाओ, वेट करो, उसके बाद आपको निकलना होगा। तो ऑपरेशन जो रेंज है इसमें मामले में जो हमारे petrol scooter है वो फिलहाल अभी जो है वो बेहतर है, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है वो है ब्रेक डाउन का। देखो मैं आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहूंगा कि इन जनरल देखो ब्रेक डाउन तो petrol scooter का भी हो सकता है, electric scooter का भी हो सकता है, लेकिन electric scooter का हालांकि ब्रेकडाउन का शिकायत कम देखने को मिलता है, लेकिन अगर ब्रेकडाउन हो जाए यानी कि electric scooter आपका या तो स्टार्ट नहीं हो रहा या चल नहीं पा रहा है, वो काम नहीं कर रहा है, तो फिर आपको परेशानी ज़्यादा फेस करनी पड़ सकती है। और आप इस बात का जरूर से ख्याल रखें कि आप जिस भी ब्रांड का, जिस भी कंपनी का electric scooter ले रहे हो तो आसपास उसका जो सर्विस है आप वहां पर पता कर ले शोरूम में भाई कि सर्विस आप सेम डे दे पाओगे कि नहीं दे पाओगे, इन चीज़ों का आप जरूर से पता कर ले। लेकिन अगर petrol scooter का हालांकि ज़्यादा ब्रेकडाउन होता है, लेकिन ब्रेकडाउन हो भी जाके स्टार्ट नहीं भी हो रहा तो आसपास में सर्विस सेंटर होता है, लोकल गैराज होता है, तो वहां पे कहीं ना कहीं चांसेस है कि आप उसे ठीक करा सकते हो। फ्रेंड्स बाकी के पॉइंट्स बताने से पहले मैं आपको कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें पहले आपके साथ वो शेयर कर देता हूं।
अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Budmo dot com. Budmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट है और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपनी कार की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, मॉडल, एयर, वेरिएंट को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो बुडमो डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप बुडमो डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
नेक्स्ट पॉइंट है performance. देखो ये पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम पे क्या कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि स्कूटर्स को खरीदते हैं कमर्शियल पर्पस के लिए, ठीक है, चाहे उनका बिजनेस हो चाहे सेल्स का काम हो, ठीक है। बहुत से लोग क्या करते हैं अपने स्कूटर्स में बहुत ज़्यादा हेवी लोड को देख के बहुत ज़्यादा सामान वगैरह को ढोते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा अगर आप electric scooter लेने की सोच रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि वहाँ पे आप हेवी माल वगैरह को ढोगे तो आपको परेशानी हो सकती है। एक तो बैटरी का प्रॉब्लम हो सकता है, साथ ही चूंकि आप ज़्यादा हेवी लोड डालोगे Electric Scooter में तो हो सकता है कि जो रेंज है, जो आपको mileage मिलना चाहिए Electric Scooter से, वो भी कम हो जाएगा, आपको परेशानी देखने को मिलेगी। लेकिन आपने, आप सबको पता है कि काफी लंबे समय से जो petrol scooter है वहां पे बहुत से लोग हेवी लोड्स को कैरी करते हैं। हालांकि इससे भी mileage तो कम होता है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे petrol रिफ्यूल आसानी से करा पाते हो, तो यहाँ पे अगर आपका कमर्शियल पर्पस है तो मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं कि भाई आप petrol scooter के लिए सोच सकते हो। हाँ, अगर आपको Electric Scooter लेना है और आपको हेवी माल वगैरह नहीं ढोना है, नॉर्मल राइडिंग वगैरह करना, सिटी राइडिंग करना है, तो यहाँ पे आप Electric Scooter को प्रीफर कर सकते हो। तो लोड का खास ख्याल रखें। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहुत लोग जो हिली एरिया होता है, ठीक है, अगर ज्यादा आपको ऊंचान वगैरह है, ठीक है, अपहिल वगैरह है, तो वहां पे जो Electric Scooter का performance है वो मोस्टली देखा गया है कि petrol scooter के मुकाबले कम ही होता है। हालांकि कुछ बहुत अच्छे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स है जो कि हिली एरिया में अच्छे परफॉर्म करते हैं, लेकिन फिर भी ओवरऑल देखा जाता है तो petrol scooter का जो performance है वो हिली एरिया में ज्यादा बेहतर होता है, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है वो है टॉप स्पीड। ये पॉइंट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो क्या है कि मोस्टली देखा जाता है कि जो हमारे petrol scooter है उनका जो टॉप स्पीड है वो नब्बे सौ के आसपास तो चला ही जाता है, ठीक है। इन जनरल आप सत्तर अस्सी की स्पीड तो बहुत आसानी से चला पाते हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि मार्केट में अलग अलग तरह के Electric Scooter होते हैं, तो आप इस चीज को जरूर से पता कर ले जौन सा भी आप Electric Scooter लेने वाले हो कि भाई टॉप स्पीड आपको कितना मिलेगा। जैसे कि एथर का नब्बे के आसपास मिल जाता है, ओला तो हंड्रेड प्लस भी चला जाता है, लेकिन बाकी कंपनीज की बात करें तो उनका टॉप स्पीड जो बहुत का तो चालीस से कम ही होता है, बहुत का पचास साठ सत्तर तक का ही होता है। तो आप टॉप स्पीड को जरूर से यहां पे ध्यान में रखें। नेक्स्ट पॉइंट है ओल्ड व्हीकल। देखो ये पॉइंट पे अक्सर बहुत से लोग तो बिल्कुल बात ही नहीं करते, बिल्कुल गौर ही नहीं करते। एक तरफ इसमें भी सच्चाई है कि जो petrol scooter होते हैं ओवर द टाइम जैसे वो पुराने होते जाते हैं तो उनका भी जो mileage वगैरह है वो कम होते जाता है, ये बिल्कुल सच बात है। लेकिन petrol scooter को मेंटेन करने का और mileage को फिर से बढ़ाने का पचास अलग अलग तरीके हैं। लेकिन जैसे जैसे आपका जो electric scooter है वो पुराना होता जाएगा तो हो सकता है आपको परेशानी का सामना करना पड़े। आप सब देखो अभी के टाइम में आप सब स्मार्टफोन यूज करते हैं, आप देखते हो कि जब हमारा फोन नया नया होता है तो वो ज़्यादा बैटरी बैकअप देता है, ठीक है, ज़्यादा लंबे समय तक चलता है। लेकिन जैसे जैसे वो पुराना होते जाता है तो क्या है कि बैटरी बैकअप है वो कम हो जाता है, हमें बार बार चार्ज करना होता है, कई बार बैटरी को चेंज भी करना होता है। सेम इस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है कि अगर आप किसी अच्छी कंपनी के Electric Scooter को नहीं लेते हो तो हो सकता है कि आगे जाके जैसे सब एक साल दो साल तीन साल चला लोगे तो हो सकता है कि जो बैटरी रेंज है वो एकदम कम हो जाए, आपका जो scooter बहुत लंबे समय तक नहीं चले, हो सकता है कि आपको बार बार चार्ज भी करना पड़े। तो आप इस पॉइंट को भी जरूर से अपने दिमाग में रखें, ठीक है। अब जो अगला बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है price. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन जनरल अभी के टाइम में आप देखो कि जो petrol scooter है उनका जो रेंज है, जो price है वो नब्बे हजार से लेकर एक लाख दस हजार रुपए तक होता है, ठीक है, इतना ही है मोस्टली, तो इतना ही है, ठीक है, ये दो को छोड़ दोगे आप। लेकिन अगर Electric Scooter की बात करें तो आप बेहतर ब्रांड्स के लिए अगर जाते हो, आप प्रीमियम क्वालिटी के Electric Scooter के लिए जाते हो तो आपको चाहे टीवीएस का Iqube की बात कर लो या फिर जो हमारा ओला हो गया, एथर हो गया, इनमें आपको एक लाख चालीस हजार से लेकर एक लाख सत्तर हजार, एक लाख अस्सी हजार रुपए तक भी खर्च करने हो सकते हैं। हालांकि मार्केट में आपको साठ हजार सत्तर हजार तक के भी Electric Scooter मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे price भी बहुत बड़ा फैक्टर है, जो कि जो हमारा petrol scooter का price वो कहीं ना कहीं मिड में, ठीक है, बीच में है वहां पे। और प्रीमियम क्वालिटी का Electric Scooter चाहिए तो आपको ज्यादा पैसे देने होंगे, और आपको नॉर्मल चाहिए Electric Scooter तो आपको कहीं ना कहीं कम पैसे में वो मिल जाती है। तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी Electric Scooter में आपको देखने को मिल जाती है। और फाइनली जो आखिरी पॉइंट है वो है इन्वायरमेंट फ्रेंडलीनेस। देखो जो हमारे Electric Scooter होते हैं वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली होते हैं क्योंकि उनसे कोई भी तरह का पॉल्यूशन नहीं होता, इनमें किसी भी तरह का फ्यूल वगैरह का बर्निंग नहीं होता, तो यहाँ पे इनका फायदा होता है। जबकि petrol scooter में चूंकि उनके अंदर में जो petrol की बर्निंग होती है तो वहां पे वो इन्वायरमेंट को हार्म पहुंचाते हैं, पॉल्यूशन पहुंचाते हैं, तो इस मामले में कहीं ना कहीं Electric Scooter तो बहुत ही ज्यादा बेहतर है। अब बात आती है फाइनल कंक्लूजन की। तो देखो बहुत सिंपल सी बात है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपका जो पर्पस है, ठीक है, जो मोटो है वो है शॉर्ट राइडिंग करना, ठीक है, आसपास राइड करना, सिटी राइड करना, बहुत लॉन्ग रूट टूर नहीं जाना, बहुत ज्यादा हेवी सामान को नहीं कैरी करना, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको जरूर से Electric Scooter को खरीदना चाहिए। लेकिन अगर आपका पर्सनल कहीं ना कहीं कमर्शियल है, ठीक है, हेवी जो लोड है उसे कैरी करना है, लॉन्ग राइड करना है, एक दिन में ज्यादा आपका रेंज ज्यादा आपको चलाना पड़ता है, तो आज के टाइम पे मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं कि आपको petrol scooter के लिए ही जाना चाहिए। वैसे आप किस तरह के scooter को अपने लिए खरीदना पसंद करोगे या आपके पास कौन सा वाला scooter है, ये आप इस वीडियो में कमेंट करके जरूर से बताएं। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.